हमस्कार मेरे ग्वांग में आपका सभी का स्वावबात है और आज हम आपको बताएंगे कि जो जो गुषोत sprang में एक को जाड़े दम बेकार हो जाते हैं दर दर और एकदम यहां फाध जाते को पाधा ते फैन कीडे पड़ जाते हैं तो जब जाड़े में जो तुन नभी जाते हैं और जो फ़िए नही Ses के भारतिकि व्हों के और उह प्रफासर हो पहले पेस्ट बढा़े शोपितराइन हम्हार ₹ जब भूना तो उसकी अच्छी से खुश्बू आने लगे जिसमें चोनी सोदी खुश्बू आती है जब वो आने लगे तब आप समझों गया वो बढ़िया भून गया है तो आप भून गया हम दिखा तो नहीं पा रहे हैं क्योंकि वो चीज़ बन चुकी है लेकिन हम बता र बना लेजे आप उसको बनाके फिर उनको ग्लाइन को भूने डंक से अच्छा सब भून जाए तो उसमें बढ़िया देसी घी मिलाई ये देसी घी मिलाई विसकर पीस के लाइए बढ़िया पीस के मिलाके तो हलका सब गुन्वना रहे तब आप उनको बनाई गी तो बंद आपको दिखा रहे हैं कैसे बने लग्डी डब में सब भढ़ दी हैं खानाओ तो आजाए ज़रा खोलना को हुआ है वहां बंती जाए आए हम लोग गाओ से भी रहने वाले हैं तो बहुआ मुंसे निकली जाता है यह देखिए ऐसे लड़ू बनेंगे जैसा लगे कि जैसे पजार के पेशन के लड़ू है अईसा लड़ू अगरा बनाना है खुब सारे बने यह तो आधा डबबा एक डबबा उरूपर रखता हो देखिए वो रखा है खुब भरके बनाए हैं हम लोग अगर आपको लोग खाना हो तो चले आओ और चना फेकना बिल्कुल नहीं बर बना हुआ चना कैसे इस्तेमाल करा जा सकता है उसके लड़ू बन सकते हैं पीसी है भूनी है सक्कर मिलाई है और फिरेसी घिम मिलागे बान दीजिए बहुत अच्छे लड़ू बनेंगे खा के देखिएगा और बताईएगा कैसे बने हमारे तो भईया बन गए हम तो खाने जा रहा है आप लोगों के खाना हुआ चले आओ स्वागत है आपका बढ़िया राम राम